नमस्कार बहुत स्वागत आपका देख रहे हैं आईश्मान भव मैं हूँ आपके साथ आपका इश्टो फ्रेंड संतो संतोशी दिनांग साथ जनवरी को पैदा हुए लोगों के लिए पूरे वर्ष का हाल लेकर के उपस्तित हो चुका हूं बताएंगे किसी भी राश्य के ह हैं आप अगर आप आजल काइलेंडर के हिसाब से पंचांक के हिसाप से नहीं आंगल के हिसाप से 17 को जर्म पाएंगे तो आपके लिए पूरे वर्ष का हाल इस कारिक्रम में मिल जाता है एक ऐसा कारिक्रम है यह जिसे आप पूरे साल कभी भी देख सकते हैं पूरे साल इसका उपाय कभी भी कर सकते हैं और सिर्फ आपके लिए ही नहीं जो लोग साथ जनवरी को बिवाह किये हैं उनके लिए भी कुछ विशेश लेकर के उपस्तित होता हूं तो चलिए सुर्वात करते हैं आज के कार्गर्व की सबसे पहले आप सब को बहुत सारी शुक्तामनाएं और बधाईयां आपके लिए विश्यू वेरी हैपी वर्द्देया एंड विश्यू वेरी हैपी मैड़ी अगर आप साथ जन्वरी को पैदा हुए हैं तो आपके लिए यह वर्ष कितना मंगल कारी है आए जानते सबसे पहले शुक्षा के विश्यू पढ़ाई के लिए तमाम रास्ते खुलने जा रहे हैं शुक्षा में किसी तरह की समस्या नहीं आईगी शुक्षा आपके लिए अलग तरह का प जा रहे हैं बीटेक करने जा रहे हैं बीबीएस करने जा रहे हैं कुछ भी नई जिए के लिए अगस्त के बाद का समयन कूल रहेगा अगस्त तक आपको बहुत इस्टेगल करना पड़ेगा चद्दो जहाद बहुत करना पड़ेगा चित्रा और स्वाती दो दो नक्षत र अगर चर्चा करें तो दिनांक साथ जनवरी को पैदा हुए लोगों के लिए बिजनस के बड़े अवसर पैदा होंगे ब्यापार बहुत अच्छा करेंगे आप किसी तरह की रुकावट कोई परिशानी कोई दिक्कत दूर दूर तक नहीं है हां प्राइवेट सिक्टर के लि मार्च अथवा जूर अप्रैल मई में कहीं न कहीं अप्लाई करके आप इसको बना लीजेगा यही जोतिश्विज्ञान का एक लाभाब को मिल जाएगा जुलाई आनवर्ड्स वाहन सुख मकान सुख दोनों दिखाई देता है कहीं लोन आदि के लिए अपलाई करेंगे तो उसकी दिक्कत नहीं आएगी कुछ परेशानियां आपके लिए अचानक से तनाव का कारण बन सकती हैं जिस पर आपको बहुत सावधानी के साथ ध्यान देना होगा सोच समझ करके बड़े फैसले लेने होंगे सरकारी प्षेत्र की बात करें तो प्रमोशन के चांसेज फरवरी जून नमंबर में प्रमोशन के चांसेज इसके बाद किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी ट्रांसफर के लिए अप्रैल अगस्त नमंबर अगर कहीं ट्रांसफर आद के लिए विचार कर रहे ते पहर भी करवाने के लिए तो सबसे ज़्यादा अनकूल समय है दिनांक साथ जनवरी को पैदा हुए लोगों के लिए थोड़ा बहुत ध्यान देना होगा खास तोर पर दामपत्य जीवन में मंगल और राहु ये दोनों ग्रह दामपत्य जीवन के लिए सबसे ज़्यादा घातक होते हैं इनका अगर कहीं से भी सब्तम सब्तमेश दुतिय दुतियेश पर असर हुआ तो दामपत्य जीवन में तूफान आते रहेंगे बचाएंगे नहीं तो ये इस्थिती मंगल राहु के नक्षत्र में आपके आज 7 जनवरी 2021 को जो सुबह सुर्योद रहा है उसका प्रभाव बहुत जादा बढ़ गया है अब इसमें एक और बात है कि अगर आपके जनवान को मंगल रहोगी दर्शा अंतर दर्शा होगी तो जरूर मिल लीजिएगा एकबर कुंडली के साथ लव लाइफ बैलन्स रहेगा लव लाइफ में किसी तरह की बहुत दिक्कत नहीं आए कि थोड़े बहुत उठापटक रहेगी लेकिन जून में अगस्त में नवंबर में आप शादी की चर्चा कर सकते हैं अगर आप सिंगल है तो फरवरी अप्रैल और मई की तीन महिने में कोई न कोई आपके जीवन में प्रिवेश कर सकता है साथ जनुरी को पैदा हुए लोगों के लिए स्वास्त की चर्चा करें तो पेट आंख और बैक की प्राब्लम तीन मुख्य रूप से हैं घुटना कितनी लेवर अगर पहले से परिशानी चलिया रही है तो इनसे भी आपको जूजना पड़ सकता है ठीक है तो ध्यान दीजेगा अपना उपाय के तौर पर आंटा और चीनी का दान करना है आज अपने बरसंडे वाले दिन या जब भी कार्यक्रम देखें और आपको याद आए कि ये जनम दिन आपका है साथ जन्वरी तो आटा चीनी का दान जरूर कर दीजेगा मंगल भी सुधारेंगे और सोरे भी बैलेंस करेंगे जिनकी आज शादी की साल गिरा है वो दो कुमारी कन्याओं की शादी में मदद करते हुए किसी तीन बच्चे की पढ़ाई में भी पती-पत्नी मिलकर जरूर मदद करें इससे पूरे साल आपकी मैरेड लाइफ बड़ी खिर खिलाती हुई सी रहेगी अपने इस अइस्टो फेंड को अनुमत दीजेगा आप लोग बहुत प्रशन रहें ग्यारह जनवरी को आप हमसे मुलाकात कर सकते हैं गोरखपुर में पहली विजिट है गोरखपुर में और एक ही दिन आ रहे हैं तो अपॉइंडमेंट फटा-फट अपना फिक्स कर करें थैंक यू सो मच नवश्कार आव नाइस दे शेरा दे